कि यह वली शेयर से भी दो मेंट के लिए पकने देते हैं आप दे सकते हैं दूसरी शेयर से भी ब्रोन हो चुके हैं लिदा से कच्छा लगे उदा से टाखे पका सकते हैं सबज दनिया ब्री कटा हुआ दो सबज में चे ब्री कटी हुए एक चमझ प्याज ब्री कटा हुआ आदी प्याली चावल का आटा एक प्याली वेशन दो बाइल किये हुए आलू आलू को कदुकश कार लेते हैं दोनों वालूं को इसी तरह कदुकश कार लेंगे आदा चमझ नमक नमक जरूरत के हसाब से डा सकते हैं आदा चमझ पिसी हुए लाल मिर्च आदी चमझ रग्दी पॉडर आदा चमझ पिसा हुए दनिया है दो चमझ आईल आप आईल की जगह गी डाल सकते हैं अब चीजों को अच्छी तरह मिक्स कार लेंगे आप दे सकते हैं इसे मैंने अच्छी तरह मिक्स कार लिया है थोड़ा सा पानी डालेंगे पानीज में थोड़ा ही डालना है इसे सेम हमने आटे की तरह गूंदना है जैसे आप आटा गूंते हैं ऐसे इसे गूंदना है आप दे सकते हैं इसे मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया आप इसे दो-धीन कबिनिस के रूल त्यार कर लेंगे आप इसके कवाब भी त्यार कर सकते हैं ठीकियें भी त्यार कर सकते हैं आप दे सकते हैं सबको इसी तरह त्यार कर लेंगे आप दे सकते हैं सबको मैंने त्यार कर लिया आईल को मैंने गरम होने के लिए रखा था आईल हुमारा अच्छी तरह गरम हो चुका है चुले की आज को नो थोड़ा सा कम कर लेते हैं अब एक एक करके स्नैक्स डालेंगे सबको मैंने डाल दी है दो मिट के लिए से पकने देते हैं तुले की आज को मैंने कम रखा है अब थोड़ा थोड़ा आईल लेके न उपर डाल लेते हैं आप जैदा आईल भी डाल सकते हैं वो आपकी मर्जी है जिसने मेरे चैनल को सबस्क्राइब ने किया है मेरे चैनल को लाजबी सब्सक्राइब कर ले मैं बहुत ही कम चीजों से कम सालों से बहुत मजजी की रस्पी बनाती हम período की यह मिट हो चुके हैं आप ठाल लेते हैं मश Allahा देखे यह वली शेयर से भी दो मेंट के लिए पकने देते हैं आप दे सकते हैं दूसरी शेयर से भी ब्रॉन हो चुके हैं लिदा से कच्छा लगे उधर से टाखे पका सकते हैं इसने अक्समारे दोनों से ब्रॉन हो चुके हैं अब चुल्य को बंद कर देते हैं इसे बाहर नका लेते हैं इसे चनी में डाल लेना जो अक्सरा आयल है वो निकल जाएगा आप दे सकते हैं सारे स्नेक्स मारे त्यार हो चुके हैं आप इसे प्लेट में डाल लेंगे आप दे सकते हैं सारे स्नेक्स मारे त्यार हो चुके हैं ये बहुत ही मज़े के बने हैं आप खुद भी बना के खाएं बच्चों को बना के दे ये बहुत ही तेस्टी है